आज मैं आपको पढ़ांगे डिसमेनूरिया, डिसमेनूरिया क्या होता है? पेन तुरिंग मैंस्ट्रल पीरियट, पीरियट के टैम जो हमें दर्द होता है उसको हम लोग डिसमेनूरिया कहते हैं इसके कितने पार्ट होते हैं, दो पार्ट होते हैं, प्रैमरी डिसमेनोरिया और सेकेंडरी डिसमेनोरिया, प्रैमरी डिसमेनोरिया क्या होता है, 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 प्रैमरी डि period खतम हो जाता है तो उस time भी दर्ड आपको रहता है इसके कई reasons हो सकते हैं जैसे कि अडिनो माइनोसिस, अन्रोमेट्रियोसिस, PID, सर्वाइकल स्टुनोसिस, फाइबराइड यह सब इसके reason हो सकते हैं symptoms क्या हो सकते हैं, patient क्या complain करेगा बहुत पेक में दर्ड हो रहा है, period के time या period के पहले या period के बाद यह आपको patient complain करेगा इसके normal treatment आप क्या कर सकते हैं, hot water back से पेड़ू पे सिखाई कर सकते हैं यानि जहां पे दर्ड हो रहा है, वहां सिखाई आप कर सकते हैं और normally pain किलर लेके pain खतम भी किया जा सकता है, जैसे mectalis pass, paracetamol इससे भी treatment इसका हो सकता है अगर pain आपको बहुत साथा pain हो रहा है, तो doctor से visit करेगा, गैनलोजिस से दिखाए इसमें आपको pelvic examination doctor करेंगी, ultrasound advice करेंगी, कुछ investigation कराएंगी इसमें आपको caffeine award करना पड़ेगा, tea award करना पड़ेगा, coffee award करना पड़ेगा, smoking award करना पड़ेगा उसके बाद जो doctor can उसको पॉलो करेंगी, उसका treatment करेंगी